हेलो दोस्तों तो आज हम बनाएँगे बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता, जिसे हम कम सामान से ब्रेड से बनाकर तैयार करेंगे और ये नाश्ता खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। जब भी आपको झटपट कुछ बना करके तैयार करना हो तो इस नाश्ते को आप बना सकते हैं, क्योंकि इस नाश्ते को बनाने में बिल्कुल भी समय नहीं लगता है और ये नाश्ता झटपट बन करके तैयार हो जाता है। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और हाँ, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं या पहली बार हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, इस आसान से नाश्ते की रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए हमने यहाँ पे चार से पाँच ब्रेड लिए हैं। दोस्तों, आपको जितना भी नाश्ता बनाना हो उसी हिसाब से आप यहाँ पे ब्रेड ले लें। अब हम यहाँ पे एक एक ब्रेड लेंगे और इसको ऐसे ग्लास से कट कर लेंगे। तो ये देखिए, ब्रेड को तो मैंने यहाँ पे अच्छे से कट कर लिया है ग्लास से। अब ये जो किनारे का भाग है ब्रेड का, इसे हमें बिल्कुल भी नहीं हटाना है। तो इस ब्रेड के किनारे वाले भाग का हम ब्रेड क्रम बना करके रख लेंगे, जो कि हमें सारी रेसिपीज़ में काम आता है, इसलिए हम इसे बिल्कुल भी नहीं हटाएँगे। तो ये देखिए, यहाँ पे हमने ले लिए हैं दो kachche aloo. ये कच्चे हैं जिसका मैंने छिक्कल हटा कर के इसे अच्छे से वॉश कर लिया है। अब हम बारीक वाला ग्रेटर लेंगे जिससे हम आलू को कद्दूकस कर लेंगे। तो ये देखिए, हमें यहाँ पे दोनों आलू को ऐसे कद्दूकस कर लेना है। जब हम ये बारीक वाले ग्रेटर से कद्दूकस करते हैं ना आलू, तो ये इसके महीन लच्छे बन करके तैयार होते हैं, जिससे कि नाश्ता हमारा बहुत ही जल्दी से पक जाता है। तो अब हम इन लच्छों को दो से तीन बार अच्छे से वॉश कर लेंगे और वॉश करने के बाद इसे हाथों से ऐसे दबाते हुए इसका सारा पानी अलग कर देना है। तो इसी तरीके से हम यहाँ पे सारे इस आलू को अच्छे से नचोड़ करके अलग कर लेंगे। तो ये देखिए, यहाँ पर हमने इस आलू का सारा पानी अलग कर दिया है। अब हम इसमें डालेंगे हाफ कप बेसन। ये बेसन हाफ कप से थोड़ा सा ज़्यादा है तो हम इसमें ऐड कर देंगे। अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच कॉर्नफ्लोर, जिससे नाश्ता हमारा एकदम क्रिस्पी बनेगा। दोस्तों, यदि आप कॉर्नफ्लोर ना डालना चाहें तो इसकी जगह आप चावल का आटा भी ऐड कर सकते हैं। साथ ही डाल देंगे दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च, एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज। अब इस नाश्ते में बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर देने के लिए डाल देंगे एक चौथाई चम्मच अजवाइन। तो दोस्तों, यदि आपको अजवाइन का फ्लेवर ना पसंद हो तो इसके जगह आप जीरा भी डाल सकते हैं। अब हम हाथों से ऐसे अजवाइन को थोड़ा सा क्रश करके डालेंगे, जिससे कि फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। अब हम इसमें डाल देंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, जिससे कि नाश्ते में कलर बहुत ही अच्छा आएगा। और साथ ही डाल देंगे एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर और डालेंगे एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर, साथ ही डालेंगे एक चौथाई चम्मच जीरा पाउडर। अब हम इस नाश्ते को थोड़ा सा और तीखा चटपटा बनाने के लिए डाल देंगे थोड़ा सा चिली फ्लेक्स। अब डालेंगे स्वादानुसार नमक और बारीक कटा हुआ हरा धनिया पत्ती।
अब हम इसमें डालेंगे आधा कप पानी और पानी डाल करके सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो जब हम इसे ऐसे मिक्स करेंगे तो हमें यहाँ पे पानी एक साथ बिल्कुल भी नहीं डालना है, नहीं तो पानी हमारा ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि इस बैटर को हमें पतला नहीं करना है और एकदम थिक भी नहीं करना है। तो हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसको घोलते जाएँगे। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से हमें ये बना करके तैयार करना है। इसका बैटर इससे ज़्यादा पतला नहीं करना है और ना ही इससे ज़्यादा गाढ़ा रखना है। तो आप इस मिक्सचर की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, कुछ इस तरीके से हमें ये घोल करके यानी कि मिक्स करके तैयार करना है। तो ये लीजिए दोस्तों, सारी तैयारी यहाँ पे हो चुकी है। अब हमें लेना है एक फ्राई पैन और उसमें डालना है एक से दो चम्मच ऑयल। और जैसे ही ऑयल अच्छे से गर्म हो जाए उसके बाद हम यहाँ पे एक चम्मच मिक्सचर भरेंगे और इस पैन में अच्छे से एक जगह रख देंगे। एक जगह रखने के बाद हमें इसको ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं फैलाना है और इसके ऊपर हम रख देंगे कटी हुई ब्रेड। तो ब्रेड को पहले अच्छे से सेट कर दें और जब जैसे ही ब्रेड अच्छे से सेट हो जाए तो उसके बाद हम यहाँ पे एक चम्मच बटर ये मिक्सचर भर के और इसके ऊपर ब्रेड के ऊपर रखेंगे। आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से हमें इसको अच्छे से सेट कर देना है। ठीक इसी तरीके से हम ये दूसरा भी बना करके तैयार करेंगे। तो पैन को हमें यहाँ पे बहुत ज़्यादा भरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आपके पैन में एक या दो जितना भी नाश्ता आ पाए उसी को बस अच्छे से बना लीजिएगा। तो कुल मिला के हम यहाँ पे एक बार में तीन नाश्ते को बना करके तैयार करेंगे। तो जब आप ये ऐसे मिक्सचर पैन में डालें तो ये बहुत सारा नहीं डालना है। यदि आप छोटी चम्मच लिए हों तो इसको दो से तीन चम्मच डाल लें और यदि आप बड़ी चम्मच से ये नाश्ता बना रहे हों तो बस एक एक चम्मच ही नाश्ते के लिए हमें मिक्सचर लेना है। तो हमें यहाँ पे ब्रेड को अच्छे से कवर कर देना है। ये लीजिए, चम्मच से हम इसको अच्छे से सेट कर देंगे। तो बस इसी तरीके से हम ये नाश्ते को बनाएँगे और इसको लिड लगा कर के लो फ्लेम में दो से तीन मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पर मैंने लगभग दो मिनट के लिए इस नाश्ते को अच्छे से ढक करके पका लिया है। तो ये देख सकते हैं ऊपर से एकदम ड्राई हो गया है। अब इस नाश्ते को हम धीरे से पलट लेंगे। तो एक तरफ से इसमें बहुत ही बढ़िया सा कलर भी आ चुका है और ये एक तरफ से क्रिस्पी भी हो चुका है। तो धीरे से हम इसको पलटेंगे और कलछी से इसे दबाते हुए, प्रेस करते हुए हम इसे दूसरी साइड भी सेक लेंगे। तो दोस्तों इस तरीके से ये नाश्ता बनाने में समय तो लगता ही नहीं है और खाने में भी ये नाश्ता बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। और ये नाश्ता बच्चे हो या बड़े सबको बहुत ज़्यादा पसंद आता है क्योंकि है ही इतना ये नाश्ता टेस्टी। तो इसी तरीके से हम अपना ये सारा नाश्ता सेक करके तैयार कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों, ये नाश्ता दोनों तरफ से एकदम क्रिस्पी सिक चुका है। देखिए कितना प्यारा इसमें कलर आया है और ये बहुत ही लाजवाब नाश्ता बन करके रेडी हो चुका है। इस नाश्ते को आप शाम की चाय में या सॉस के साथ एंजॉय कर सकते हैं, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं ऐसी एक न्यू रेसिपी के साथ। Take care, bye bye.